हेलो एवरिवन, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चानल में आज मैं आप लोगों के साथ एक DIY शेयर करने जा रही हूँ ये मैंने एक कार्ट बोर्ड मेरे पास बहुत सारे रखे हुए हैं लाइक कोई electronic समान आता है तो उसके कार्ट बोर्ड कठे हो जाते है तो उनको आप reuse कैसे करेंगे तो मैंने वही आज एक ट्राइ किया है मेरा कोई भी festival होता है तो मेरे को उसको decoration के लिए समान चाहिए होता है market समान बहुत costly आता है आप low budget में कैसे आप छोटी छोटी चीजों को से आप DIY यूज करके आप एक decoration का setup तयार कर सकते हैं तो मैंने आज चोटे-चोटे दो stool बनाने का try किया है तो उसके लिए मैंने 16x16 और 14x14 के pieces कट करने शुरू कर दिया है 16x16 के मैंने 8 piece कट किये है 14x14 के मैंने 5-5 की ऐसे payer बना के 4 value करे है तो मैंने क्या किया है कि 16x16 का first लेकर उसके उपर 14x14 के 5 pieces लेकर और उनको एक के उपर एक paste करना शुरू किया ताकि मेरी layer बने और एक stool जो है वो उपर की तरफ होना शुरू हो जाए उसके बाद फिर मैंने उसके उपर 16x16 का एक कत्ता रखा उसके उपर फिर मैंने 5 रखे 14x14 के इस तरीके से मैं यह continue करूंगी जितना मुझे उचाही अपने इस टूपल की चाही है तो मैंने कुछ इस तरीके से रड़ी किया उसके बाद मैंने उसको फेविकॉल से भी मैंने उसको secure किया और फिर मैंने टेप से उसको secure किया चारो तरफ से ताकि जो है वो अबतम सॉलिड रहे कोई चीज उसके उपर से कुछ रखे तो वो गीरे नहीं तो मैंने उसके बाद उसको एक newspaper की मदब से उसको wrap कर दिया अची तरह से तो यह मैंने newspaper की तरफ से wrap किया उसके बाद मेरे पास थे paper work paper पे मेरे पास colorful papers बहुत सारे पड़े हुए थे तो मैंने उन papers की मदब से उसको एक बार और wrap किया और उसके बाद आप चेक करो कि मेरे DIY मेरे बनाएवे boxes रेडी हैं अब मैं उनके उपर अपने decoration के हिसाब से समान रख सकती हूँ Thank you